नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आप सभी का स्वागत है। BPSC के चेयरमैन के द्वारा कई प्रश्नों के जवाब जो है वो दिए गए हैं। आज तारीख आपकी है 20 अक्टूबर 2023 की और यहाँ पर आप प्रश्न देख पाएंगे, नीचे उसके कारण देख पाएंगे और प्रश्न और कारण का जो क्रम है वो सेम नहीं है। अब इन्होंने किस हिसाब से प्रश्न आंसर दिए हैं वो तो आप यहाँ पर मिला लीजिएगा। जैसे सबसे पहला देखेंगे कि मेरे नंबर क्वालिफाइंग कट ऑफ से अधिक हैं और अभी भी कुछ जो रिक्तियां हैं वो खाली हैं, उसके बावजूद मैं सफल क्यों नहीं हो पाया हूं। इसका पहले का आंसर संभवतः है, ये दूसरे वाले में इन्होंने दिया है कि भाषा के पेपर में असफल हुए हैं, करीब 4800 लोग भाषा के पेपर में असफल हुए हैं। ये पहले का जो आंसर है वो सेकंड नंबर पर इनके द्वारा दिया गया है, ठीक है। अगला है, कुछ सफल अभ्यर्थियों से मेरी संख्या अधिक होने के बावजूद मैं सफल जो है वो क्यों नहीं हुआ हूं। तो इसका आंसर संभवतः पहला या दूसरा में सही होगा कि दस्तावेज सत्यापन में अयोग्य किया गया, 10,000 से अधिक को अयोग्य घोषित किया गया है। ये चीज इसका आंसर बनने की संभावना है दूसरे वाले का। कुछ बीएड अभ्यर्थियों को पीआरटी में सफल क्यों घोषित किया गया है, इसको लेकर के इन्होंने बताया है प्रश्न नंबर के आंसर में छठे नंबर पर कि लगभग 10,000 बीएड अभ्यर्थी डिप्लोमा धारक भी हैं, मतलब जिनके पास डीएलएड की डिग्री भी है, बीएड की डिग्री है, ऐसे 10,000 टोटल अभ्यर्थी हैं। और इसको लेकर के इन्होंने का जो क्वेश्चन था वो तीसरे नंबर का था कि कुछ बीएड अभ्यर्थियों को पीआरटी में क्यों सफल घोषित किया गया है, ये आंसर इन्होंने छठे नंबर पर दिया है। आगे देखेंगे तो CTET के असफल उम्मीदवारों को पीआरटी में क्यों सफल घोषित किया गया है, तो इसका आंसर इन्होंने दिया है पांचवें नंबर पर कि सभी परीक्षा फल सशर्त हैं, CTET में शामिल होने वाले उम्मीदवारों को जो CTET में असफल हो गए हैं उन्हें हम पीआरटी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के दौरान बाहर कर देंगे। मतलब अभी इनको इन्होंने ले लिया है कि अगर आप CTET में पास नहीं हो पाए हैं उस कंडीशन में आपके पीआरटी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के दौरान बाहर कर दिया जाएगा। इन्होंने अभी उनको भी ले लिया है। फिर कह रहा है मुझे मेरी पसंद का जिला क्यों नहीं मिला, ये अगला क्वेश्चन है, मुझे मेरी पसंद का जिला क्यों नहीं मिला। इसका आंसर सातवें नंबर पर लिखा है कि जिला का आवंटन सभी को अपने ऐच्छिक जिले में देना ना ही संभव है और ना ही आवश्यक है। और बाकी तो क्वेश्चन है नहीं। अब आंसर कुछ देख लेते हैं। जैसे चौथे नंबर पर कि रिक्तियां दिव्यांग उम्मीदवारों के लिए सुरक्षित रखने के कारण, एक इन्होंने ये आंसर दिया और ये आंसर हो सकता हो सेकंड वाले क्वेश्चन का हो सकता हो कि सफल अभ्यर्थियों से मेरी संख्या अधिक होने के बावजूद मैं सफल क्यों नहीं हुआ, क्योंकि इसका आंसर दो जगह मैच कर रहा है। बाकी आरक्षण का लाभ नहीं, ये डायरेक्ट ही पॉइंट लिखा है, यदि आवेदन में दावा नहीं किया गया तो अपेक्षित प्रमाण पत्र जमा नहीं किया गया है तो आरक्षण का लाभ जो है वो दे नहीं होगा। बाकी सारे आंसर यहाँ देख लिए। इसके अलावा अगला क्वेश्चन है, अभ्यर्थियों को एक से अधिक परिणाम देकर रिक्तियां क्यों बर्बाद की जा रही हैं। मैंने कल बताया था ना कि इसको लेकर के धरना प्रदर्शन BPSC के गेट पर हो रहा है कि कई अभ्यर्थी हैं जिनका सिलेक्शन पीआरटी में भी हो गया है। इसके अलावा अपर जो उच्च माध्यमिक या माध्यमिक है उसमें भी हो गया है। उसी को लेकर के इन्होंने लिखा है कि अभ्यर्थियों को एक से अधिक परिणाम दिया गया है ताकि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय किसी एक में ही असफल होने पर दूसरी नियुक्ति से भी वंचित ना हो जाए। बात को समझ रहे हैं? इनका कहने का मतलब है कि मान लीजिए पीआरटी में भी हो गया, मान लीजिए टीआर टीजीटी पीजीटी यानी कि इलेवन से ट्वेल्थ वाले में भी हो गया। अब डॉक्यूमेंट आपको मान लीजिए हमने पीआरटी में सिलेक्शन दे दिया, जब पीआरटी सिलेक्शन दिया तो यहाँ पर अगर हम छोड़ दें और बाद में पता चले डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो, वहाँ से आप पीआरटी से भी बाहर हो जाएं, तो ऐसे में क्या होगा, ना वहाँ नौकरी मिलेगी ना यहाँ। तो एक डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पहले आप करवा लेंगे, उससे आपकी नौकरी क्लियर हो जाएगी। तो इसलिए वहाँ पर जहाँ आप ज्वाइन करना चाहते हैं वो कर लेंगे, ऐसा इनके द्वारा कहा गया है। ऐसी रिक्ति को इसी चयन प्रक्रिया में प्रतीक्षा सूची से भरा जाएगा। ये देखिए प्रतीक्षा सूची की बात इनके द्वारा भी कही गई है कि जो भी ऐसी रिक्तियां खाली होंगी उनको प्रतीक्षा सूची से भरा जाएगा। जब मैंने बताया था कि प्रतीक्षा सूची आएगी तो यहाँ से आपको प्रूफ भी मिल गया। और अगली प्रक्रिया में राज्य सरकार के निर्णय पर निर्भर करेगा, परंतु मैंने पहले भी कहा था वो डिपेंड करेगा कितनी क्या रिक्तियां निकल करके आती हैं। तो यही थे हमारे सारे इनके प्रश्नों के जवाब और इतने ही इन्होंने प्रश्नों के जवाब जो है वो दिए थे। वीडियो लाइक शेयर सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। मिलते हैं अगले अपडेट में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।